नमस्कार, आप देख रहे हैं A1TV का खास कार्यक्रम आज का एजेंडा और आपके साथ मैं हूं आशीष तिवारी। आज का एजेंडा में हम चर्चा करेंगे लोकसभा चुनाव 2024 के महासंग्राम की। 2024 लोकसभा चुनाव के प्रथम चरण के लिए नामांकन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और इसी के साथ महासंग्राम भी शुरू हो चुका है। राजनीतिक पार्टियों में नेताओं का दल बदल का सिलसिला युद्ध स्तर पर जारी है। इसी पर आज चर्चा करेंगे और चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मेहमान हैं bjp प्रवक्ता श्याम झा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। नितिन सारस्वत जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। congress प्रवक्ता नितिन सारस्वत हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। सबसे पहला सवाल नितिन जी, महासंग्राम शुरू हो चुका है, जहां एक और सत्तारूढ़ पार्टी bjp एनडीए गठबंधन अब की बार 400 पार की बात कर रहा है, तो वहीं congress 400 सीटों पर भी शायद चुनाव नहीं लड़, लड़ रही है। क्या कहेंगे, क्या तैयारी इस महासंग्राम की?
देखिए, congress पार्टी अपने पूरी तरीके से जो ये लोकसभा इलेक्शन आ रहा है उसके लिए पूरी तरीके से अपनी तैयारी कंप्लीट कर चुकी है। हम लोगों ने जो हमारी गठबंधन की जो सीटें थी उनके ऊपर हमारी बातचीत हो चुकी है। बहुत सारी जगह, मैक्सिमम जगह हमारी डिक्लेयर हो चुका है। हमारा जो घोषणा पत्र है उस पर कल सी डब्ल्यू सी की मीटिंग हुई है और उसको हमने आवाज़ जनता का जो वर्तमान हालात हैं उसका पूरा ब्यौरा था और उस हालातों से निपटने के लिए क्या रोड मैप है, है वो भी उसके अंदर शामिल था और उस पर बड़े रूप पे कल डिस्कशन हुआ है। Rajasthan को लेके 10 सीटें पहले ही डिक्लेयर हो चुकी हैं और 15 सीटें अभी आज है, कल डिस्कशन होना था और वो एक लंबी चर्चा के कारण कल पूरा नहीं हो पाया। आज वो डिस्कशन पूरा होके आज रात तक या कल तक बाकी सीटें भी डिक्लेयर हो जाएगी। और जिस तरीके से Rajasthan में हमने क्या चाहे 11 लोकसभा सीटों में जनसंवाद यात्राएं निकाली, Rajasthan में जिस तरीके से आधे जो सांसद थे जिनको विधानसभा चुनाव में उतारा था, आधे उनमें से हार गए। अभी भी जो 15 सीटें उसमें से 5 एमएलए को रिपीट, सांसदों को रिपीट नहीं किया गया। और अभी भी bjp को जिस तरीके से एक टूट फूट का, जिस तरीके से आंतरिक जो कलह का सामना चाहे चूरू में करना पड़ रहा हो, चाहे जोधपुर में हो, चाहे कोटा में हो, चाहे दौसा के अंदर हो, चित्तौड़गढ़ में, तमाम सीटें जिस तरीके से सामना करना पड़ रहा है और जो मोदी जी की गारंटियां दी थी और वो फिर झूठ और जुमला 2014 के वादों की तरह जिस तरीके से Rajasthan में सत्ता आई और वो झूठ और जुमला निकली और उसका हमने परिणाम देखा कि 25 दिन में एक मंत्री अग्निवीर हो गया। तो उस तरीके से हमारी आज पूरी तैयारी है। विपक्ष में हमने यहाँ पे तीन महीने के अंदर जिस तरीके से अपना धर्म निभाया है और सत्ता में रह के जिस तरीके की हमारी योजनाएं आम धरातल पर पहुंची और Rajasthan में पहले एक रिवाज चेंज हुआ कि जिस तरीके से एक तरफा जो सरकार बनती थी और केवल डेढ़ परसेंट का वोट शेयर का जो अंतर हुआ, जिस तरीके से हम लड़े हैं, तो इस उस हिसाब से अब आने वाले इलेक्शन में bjp को बहुत ही मुश्किल होने वाली है। पहले वो 11 लोकसभा सीटों के अंदर विधानसभा के चुनावों के अनुसार पहले ही शिकस्त खा चुकी है और अन्य सीटों भी जिस तरीके से नकारात्मक माहौल बना हुआ है।
देखिए, वो तो अगर बात करें 2019 के चुनाव की बात करें, आपकी सरकार बनी थी, आपकी पार्टी लीडिंग पार्टी थी, लेकिन उसके बावजूद भी क्लीन स्वीप पे चली गई थी BJP, लोकसभा चुनाव में 25 सीटें ले गई।
देखिए आशीष जी, आपको एक पीछे इसके लिए बैक में जाना पड़ेगा। 2013 के अंदर प्रचंड बहुमत से BJP की सरकार आई और 14 में 25 सीटें मिली, लेकिन 2018 में वही Rajasthan की जनता ने congress पार्टी को सत्ता में बिठाया और BJP को 2019 के अंदर, क्योंकि 2019 में माहौल बिल्कुल अलग था, वहां पुलवामा के नाम पे 40 जो शहीद थे उनकी फोटो लगा के, मंचों पे लगा के उनके नाम पे वोट मांगे गए थे। आज वो 2019 को 2024 से कंपेयर करना बिल्कुल गलत है, क्योंकि आज इलेक्टोरल बॉन्ड का जिस तरीके से पर्दाफाश हुआ है कि किस तरीके से करप्शन था, किस तरीके से एक एक्सटॉर्शन का धंधा बनाया हुआ था, चंदा दो और धंधा लो, जिस तरीके से आज पूरी आम जनता को पता चल गया है। किसान आंदोलन, जिस तरीके से किसानों के ऊपर अत्याचार हुआ और किसान आंदोलन, किसान आज भी सड़क पर बैठे हुए हैं और उनसे तमाम किए हुए वादों से वो मुकर गए। अग्निवीर भर्ती जिस तरीके से Rajasthan के प्रत्येक क्षेत्र में और हर किसान का बच्चा जो कभी सेना में भर्ती हुआ करता था और अग्निवीर भर्ती जैसे लाके जिस तरीके से युवाओं के सपनों पर प्रहार किया गया, आज महंगाई है, बेरोजगारी है और तमाम वो मुद्दे हैं, उसके कारण अगर 2019 को आज हम 2024 से कंपेयर करें तो मुझे लगता है कि ये बहुत ही गलत आकलन होगा।
श्याम जी,
और इस बार जो जनता बिल्कुल तैयार बैठी हुई है इनका हिसाब लेने के लिए, 2019 में ये पुलवामा के नाम पे जिस तरीके से इन्होंने इमोशनल लेके एक टच लेके जो जिस तरीके से वोट मांग लिए थे, 2024 में उससे विपरीत है, इन्हें इन्हें हिसाब देना पड़ेगा। जो लोग केवल इलेक्टोरल बॉन्ड का हिसाब नहीं दे पाए वो किस तरीके से 10 साल के अपने कामकाज का हिसाब देंगे, ये आपको भी पता है, ये हमें भी पता है। इसलिए जनता बस तैयार बैठी है, वो केवल समय का वेट कर रही है और 4 जून को आपको परिणाम दिखेंगे कि भाजपा को हटा के वो महंगाई को, बेरोजगारी, अग्निवीर जैसी जो स्कीमें हैं, किसानों के किसानों का जो दुर्दशा है, उससे आज भारत की जनता को मुक्ति मिलेगी।
बिल्कुल श्याम जी, जिस प्रकार से आरोप लगाए गए हैं, आंतरिक कलह में आपकी पार्टी डूबी हुई है, चूरू में आपको विरोध का सामना करना पड़ा है, बांसवाड़ा सीट पर आपको congress का आदमी तोड़ करके लाना पड़ा और उसको चुनाव लड़ाना पड़ा है, क्या आपके पास में मैदान में उतारने के लिए योद्धा नहीं है?
देखिए आशीष जी, ये जो आरोप लगाए जा रहे हैं और तमाम पिछले 2019 के चुनाव में भी तमाम आरोप लगाए जा रहे थे, बाद में परिणाम आया तो उसके बाद बगले झांकने लगे। अभी भी तमाम आरोप लगा रहे हैं, लेकिन जब परिणाम आएंगे 4 जून को आपके यहीं पे, तब बगले झांकेंगे और नए उस पर बहाने लगाएंगे। जैसे अभी पुलवामा का बहाना लगा रहे हैं, फिर उस समय नया कोई बहाना ढूंढेंगे कि अब क्या बोलना है। तो ठीक, congress के पास बोलने के लिए कुछ है नहीं। रही बात अभी बताया इन्होंने सीडब्ल्यूसी की मीटिंग में, आप लगातार देखेंगे 3 मीटिंगें हुई जिसमें से 2 में राहुल जी नदारत रहे। तो इनका तो गंभीरता उसी से दिखाई देती है। जो इनके मेन कोर लीडर है वो भी कितने गंभीर हैं, वो खुद नदारत रहते हैं। इलेक्टोरल बॉन्ड की इन्होंने चर्चा की। भारतीय जनता पार्टी के 300 सांसद हैं, विपक्ष के कितने सांसद हैं? उसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी के पास 900 करोड़ आया और विपक्ष के पास 1400 करोड़। ये किससे हिसाब मांग रहे हैं?
आपके पास भी तो पैसा आया, चौदह सौ करोड़ का हिसाब देंगे क्या आप लोग? नहीं है कुछ हिसाब देने के लिए आपके पास, क्या जवाब दे, देंगे आप उसका? और रही बात Rajasthan में भारतीय जनता पार्टी का हर एक कार्यकर्ता, जो माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जो लक्ष्य दिया है हमें इस बार 400 पार के लिए, एक एक कार्यकर्ता कटिबद्ध है और पूरी तरह से क्षेत्र में हर एक नेता और कार्यकर्ता लगा हुआ है। और रही बात कलह की, तो आप देखिए ना अलवर में क्या हुआ, उस पर नहीं बोलेंगे, इनके टूट क्या है भारतीय जनता पार्टी में। और पलायन की अगर बात करें तो, तो वो तो 10 साल से चल रहा है।
वो तो आपके भी तो टूट के जा रहे हैं, अभी खबर आने वाली है प्रहलाद गुंजल congress ज्वाइन करने जा रहे हैं, जो कि
आशीष जी, आशीष जी इक्का दुक्का अगर छोड़ दें और वहां तो गिनती करने बैठेंगे तो शायद आपका डिबेट का टाइम खत्म हो जाएगा। आप बता, अगर नाम गिनाने लग जाएंगे तो कितने लोग आए आपको भी पता है। तो ये तो ठीक है कि जिस प्रकार से आस्था बन रही है और पलायन 10 साल से चल रहा है, गुलाम नबी आज़ाद हो, कपिल सिब्बल हो, और जिस प्रकार से वो बोल के गए कि ये डूबता हुआ जहाज है। आप महाराष्ट्र की देख लीजिए, आप Rajasthan की देख लीजिए, उत्तर प्रदेश की देख लीजिए, सभी जगह छोड़ छोड़ के जा रहे हैं पार्टी को लोग बाग। तो कहीं ना कहीं congress से निष्ठा congress के पार्टी के नेताओं की ही खत्म हुई है और साथ में भारतीय जनता पार्टी के प्रति, भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा के प्रति उनकी निष्ठा बनी है और वो भारत देश का विकास भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलके उसमें भागीदारी करना चाहते हैं। भारतीय जनता पार्टी में आए, स्वागत है उन सभी का जो आए हैं। तो हमारा जो लक्ष्य है भारतीय जनता पार्टी का हर एक कार्यकर्ता उसके लिए कटिबद्ध है और दिन रात एक करके मेहनत कर रहा है।
नितिन जी, आपके पास में क्या Rajasthan में नेता नहीं बचे हैं? जिग्नेश मेवाणी को Rajasthan में एंट्री कराने की बात की जा रही है, चन्नी को चुनाव लड़ाने की बात की जा रही है।
देखिए आशीष जी, ऐसे कई तमाम जो क्या नाम से अफवाहें हैं वो Rajasthan में विधानसभा के चुनाव को लेकर भी चली थी। मुझे, मैं आधिकारिक रूप से congress का प्रवक्ता होने के नाते मैं आपको बता सकता हूं कि ऐसा कोई भी ना तो पैनल में नाम गया है, ना किसी भी नेता ने इस तरीके की सिफारिश की है। हाँ, अगर आपको ये देखना है तो ये आपको भारतीय जनता पार्टी के लिए देखना पड़ेगा कि जो तमाम बातें किया करते थे कि क्या नाम से congress मुक्त भारत करेंगे, आज उन्होंने पूरी तरीके से congress युक्त भाजपा कर दी है। आज सबसे बड़ी बात, जो अन्य पार्टी से लोग आए हैं वो तो रेड कारपेट और मंचों पे विराजमान है, और जो भाजपा की नीति रीति को लेके चल के जो कार्यकर्ता काम करा करता था, आज वो ही उन्हीं जो दूसरी पार्टियों से आए लोग हैं जिन पे ये तमाम कभी इन पे परिवारवाद का आरोप लगाते थे, कभी भ्रष्टाचार का आरोप लगाते थे, तमाम ईडी और सीबीआई भेज के उनको उन, उनका क्या नाम से उनको बेनकाब करने की बात किया करते थे, आज उनसे गलबैया कर रहे हैं, उनको माला पहना रहे हैं। और जो उनका आम कार्यकर्ता है आज वो आज वो मंच के नीचे खड़ा होकर आप इनको देख रहा है, इनके चाल चरित्र चेहरे को बेनकाब होता हुआ अपने सामने देख रहा है, और आज भी वो दरी बिछाने के लिए मजबूर है। दूसरी बात इन्होंने कहा कि इलेक्टोरल बॉन्ड के लिए कि तमाम लोग आ रहे हैं। मैं ये कह रहा हूं कि पहली बात तो इलेक्टोरल बॉन्ड के लिए जो इन्होंने डेटा बताया वो बिल्कुल गलत है, वो आपको भी पता है किस तरीके से डेटा, किस तरीके से 6000 करोड़ रुपए, 600 और 900 करोड़ की बात कर रहे थे। अमित शाह जी ने जिस तरीके से वहां उस मंच से झूठ बोला, किसी एक, एक एजेंडा कार्यक्रम था और उसके बाद में पूरी सब हर तरीके से उसका खुलासा हो चुका है कि कितना रुपया किसको मिला है, और आज भी पूरा डेटा देने के लिए तैयार नहीं है। और हम तो ये कह रहे हैं कि हमें जितना रुपया मिला है आप तो जांच कर लीजिए ना, आपके पास तो सब कुछ है, आपके पास हर चीज है, आप जांच कर लीजिए। लेकिन जिस तरीके से एक्सटॉर्शन का धंधा हुआ, एक एक तथ्य सामने खुल के आ गए कि जिस पार्टी के मुनाफा नहीं था 2 करोड़, वो 800 करोड़ रुपए का ऑनलाइन गेमिंग, जिस जो ऑनलाइन गेमिंग वाली जो ऐप है वो तमाम रुपए दे रहे हैं। हमने एक टाइमलाइन देखी कि उस, उस कंपनी के ऊपर तमाम कार्रवाई हुई और उसके बाद में उसको चंदा देना पड़ा। तो इसी तरीके से आप इसी परिप्रेक्ष्य में अगर ये खुलासा आप, आप कर नहीं सकते, आप देख लीजिए जिसपे ये आरोप लगाते थे उसको बाद में उसको शामिल कर लिया गया। तो आप इलेक्टोरल बॉन्ड जैसे इनको 50% से ज्यादा मिल गया, इसी तरीके से ज्वाइनिंग हो रही है। ये एक एक्सटॉर्शन रॉकेट है, रैकेट है। जैसे पहले उनको डराया धमकाया जाता है, ऐसे तमाम नेताओं को डराया धमकाया जाता है। और अगर संवैधानिक संस्थाओं को बचाने के लिए संघर्ष का रास्ता चुनना है तो वो रास्ता कठिन होता है। जो उस रास्ते में इनके इन, जिस तरीके से 100% ये सीबीआई का यूज करते हैं, ईडी का यूज करते हैं, जिस तरीके से इन्होंने अपने पार्टी के उन्हें अंग बना लिया है, आपको समझ में आएगा कि पहले उनके ऊपर कार्रवाई करते हैं, उनके ऊपर आरोप लगाते हैं। आप अजीत पवार का एग्जांपल लीजिए, 70,000 करोड़ चक्की पीसिंग 3 दिन पहले आरोप लगाते हैं और उसके बाद में 3 दिन बाद ही उन्हें उप मुख्यमंत्री बना दिया जाता है और उनको फाइनेंस पकड़ा दिया जाता है। सोचिए, वित्त मंत्रालय उनको दे दिया जाता है। तो ये अगर जिस तरीके से इलेक्टोरल बॉन्ड से खुलासा हुआ है कि इनके पास चंदा आया है।
श्याम जी क्या कहेंगे, क्या कहेंगे? ईडी सीबीआई का दुरुपयोग किया जा रहा है, संवैधानिक संस्थाओं को हथियार के रूप में यूज किया जा रहा है, क्या कहेंगे?
देखिए आशीष जी, जिस प्रकार से ईडी और सीबीआई का स्वतंत्र संस्था है वो अपना काम करती है। अगर कोई आ, नेता जिस पे आरोप लगा हो और वो अगर भारतीय जनता पार्टी में आया हो और उसको ईडी सीबीआई ने क्लीन चिट अगर दे दिया हो तो आप मुझे एक नाम बता दीजिए। जांच सभी की चल रही है, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी में आ गए तब भी। हमें न्यायपालिका पे पूरा भरोसा है, इन्हें भरोसा नहीं है न्यायपालिका पे, इसलिए इस तरह की बात करते हैं। इन्हें ईडी पे भरोसा नहीं है, न्यायपालिका पे नहीं है, सीबीआई पे नहीं है, सेना पे नहीं है। और इन्होंने बात की ऑनलाइन गेमिंग की, भैया छत्तीसगढ़ में सरकार चली गई आपकी ऑनलाइन गेमिंग के चक्कर में, वो भूल गए क्या कितने हजार करोड़ का, कितने सौ करोड़ का घोटाला क्या था, वो मुझे अभी एग्जैक्टली फिगर याद नहीं है, लेकिन वो ऑनलाइन गेमिंग का पूरा देश जानता है आप लोगों का क्या चल रहा था और क्या हुआ वहाँ, और वो गिरफ्तार उसके बाद हो भी गए। तो ये सब आप मत बताइए। और रही बात, ये अभी बात कर रहे थे राजस्थान में टिकट देने की कि जो दूसरी पार्टी से आते हैं उन्हें टिकट दे दिया जाता है। आप आशीष जी, आप परसेंटेज निकाल लीजिए, भारतीय जनता पार्टी में से कितने लोग गए? दो लोग, दोनों को टिकट देने के लिए मजबूर हो गई congress.
वहां से कितने लोग आए congress से, कितने लोगों को टिकट दिया गया, नंबर बता दीजिए। नहीं है कोई नंबर। कोई तीसरी पार्टी से अगर आया होगा उसको कोई टिकट मिल गया होगा। हमारे यहाँ पहले कार्य, उसके बाद उसका जो भी उसकी जो छवि और उसकी जो कार्य करने की क्षमता, उसके बाद टिकट की बात की जाती है।
जी।
हमारे यहाँ ऐसे नहीं है कि आपके यहाँ दो गए और दोनों इसी शर्त पे कि टिकट दे रहे हैं, तो बताइए आप मजबूरी में टिकट, आपके पास आदमी नहीं है, क्या बात कर रहे हैं आप। वैभव गहलोत सीट छोड़ के भाग गए, खलबली मची है congress में। आप 25 की 25 सीट भारतीय जनता पार्टी जीतने वाली है। अगर जो मुख्यमंत्री अपने गृह क्षेत्र से अपने पुत्र को नहीं जीता सकते तो आप समझ सकते हैं congress की क्या हालत है।
बिल्कुल, चर्चा का दौर लगातार जारी रहेगा। आज का एजेंडा में ब्रेक पर जाने से पहले चर्चा की लगातार किस प्रकार से नेताओं का दल बदल का सिलसिला लगातार जारी है, तो वहीं अब चर्चा लगातार जारी रखते हैं, बात करते हैं लोकसभा चुनाव की आहट के साथ ही सट्टा बाजार भी गर्म हो गया है। सट्टा बाजार भी 400 पार जिस प्रकार से एनडीए गठबंधन दावे कर रहा है अब की बार 400 पार, लेकिन सट्टा बाजार 400 पार नहीं दे रहा है। तो वहीं एक और जहां congress सत्तारूढ़ भाजपा को रोकना चाहती है, लेकिन उसके लिए भी बुरी खबर है, सट्टा बाजार मात्र 43 सीटों पर समेट रहा है। क्या कहेंगे नितिन जी, 43 सीटों पर समेट रहा है सट्टा बाजार, आपको कहीं आसपास भी नहीं हो।
देखिए देखिए आशीष जी, सबसे पहले तो अभी मेरे साथी ने जो कहा कि ऐसे कौन से नाम है जिनको भाजपा में शामिल होते हुए क्लीन चिट दे दी गई, तो मैं बताना चाहता हूँ बहुत लंबी फहरिस्त है। महाराष्ट्र में भावना गवली, प्रताप सरनाइक, हसीन मुशर्रफ और अभी अजीत पवार को चार्जशीट से बाहर कर दिया, अशोक चौहान जिनको विधवा जी के बोला था, इनको सबको चार्जशीट से बाहर कर दिया गया।
भैया जांच चल रही है सभी पे, सारस्वत जी झूठ मत फैलाइए, झूठ मत फैलाइए, जांच चल रही है सभी पे, आप झूठ मत फैलाइए, जांच चल रही है सभी पे।
गोवा में दिगंबर कामत, वाई एस चौधरी, वेस्ट बंगाल में शुभेंदु अधिकारी, तमाम ऐसे लोग हैं, एक लंबी फहरिस्त है जिनके ऊपर। और मैंने तो ऐसे भाजपा के हम लोगों ने कई बार डिबेट की है कि भाजपा के जो एमपी है वो बोल रहे हैं कि अब मैं जब भाजपा ज्वाइन कर लिया मैं आराम से सोता हूं क्योंकि मुझे ईडी सीबीआई से कोई डर नहीं है। और पिचानवे परसेंट केस केवल विपक्षी के ऊपर किए गए। और आप ये समझिए 2014 से इन्होंने एक भी कोई एक ऐसा केस नहीं किया है जिसमें इन्होंने एफआईआर दर्ज की हो और उसके अंदर सजा भी कर ली हो। केवल और केवल एक परसेप्शन सेट करने के लिए विपक्षी नेताओं को इन्होंने एक ईडी को और सीबीआई को एक टूल के रूप में उपयोग किया है। दूसरा आपने सट्टे बाजार के लिए कहा, दूसरा आपने
नहीं, टूल के रूप में अगर उपयोग करते हैं, टूल के रूप में उपयोग करते हैं, यदि गलत नहीं है, यदि उनके पास में ऐसे कोई तथ्य नहीं है तो क्यों डरते हैं फिर? कर लेने दो उनको, ईडी सीबीआई जो कुछ करती है करने दो, नेता क्यों छोड़ के चले जाते हैं फिर?
देखिए बिल्कुल बिल्कुल नहीं, देखिए देखिए आज राहुल गांधी जी कितना कितना राहुल गांधी जी आज खुल के बोल रहे हैं, कहां डर रहे हैं? आज कई लोगों को इन्होंने जेल में डाल दिया है, अभी तक कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन एक स्पेशल क्लॉज है जिसके अंतर्गत आप बिना प्रूफ किए एक लंबे समय तक रख सकते हैं और इनका सबका पर्दाफाश होगा। आज मैं कह रहा हूं कि कोई भी एक ऐसा नहीं है जिसको 2014 के बाद इन्होंने एफआईआर की और कन्विक्टेड घोषित हो गया हो। आज तक एक भी नाम अगर बता दें इस डिबेट से खत्म होने से पहले, ऐसा नहीं है। अब आपने कहा सट्टा बाजार, मैं बिल्कुल कह रहा हूं सट्टा बाजार भी ऐसा ही घोटाला है जैसा इलेक्टोरल बॉन्ड है, जिसके अंतर्गत तमाम मैनिपुलेशन किए गए, तमाम तरीके से चीजों को छुपाया गया। आज पर्दे के पीछे से एक परसेप्शन क्रिएट करने के लिए एक, आज बताइए अभी पूरी टिकट डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुई है, अभी कहां पे कितनी सीटें सीट शेयरिंग है अभी वो भी कंप्लीट नहीं हुए है। आज किसके सामने कौन खड़ा होगा ये भी पूरा नहीं हुआ है। आज 2014 और 2019 के वादों में से एक भी वादा पूरा नहीं हुआ है। मैं बिल्कुल मान लेता 400 होते, अगर इन्होंने काला धन में 15 लाख का केवल ब्याज भी दे दिया होता, आज सौ स्मार्ट सिटी नहीं 20 स्मार्ट सिटी भी बना दी होती, नोटबंदी से उन्होंने काला धन खत्म कर दिया होता, 2022 तक सबको घर दे दिया होता, 2022 तक गंगा साफ कर दी होती, 5 ट्रिलियन इकोनॉमी कर दी होती, किसानों की आय दुगनी कर दी होती, गैस सिलेंडर सस्ता कर दिया होता, पेट्रोल डीजल पैंतीस रुपए कर दिया होता। लेकिन केवल और केवल ये एक इलेक्टोरल बॉन्ड की तरह ही ये एक घोटाला है। कोई भी चीज अस्तित्व में नहीं है, जमीन पे नहीं है, केवल एक परसेप्शन सेट करने के लिए। जैसे इलेक्टोरल बॉन्ड के अंदर इन्होंने जिस तरीके का माहौल बनाया, उसी तरीके का ये बहुत बड़ा जो ये आ रहे हैं ये बहुत बड़ा घोटाला है, क्योंकि आमने सामने कौन है, किससे कितनी सीट शेयरिंग ये नहीं पता, और उसके बाद में भी आप प्रिडिक्ट कर लेते हो। मतलब ये तो बहुत बड़ी बात होगी ना, आपको इस बात से समझ में आएगा कि अभी कुछ धरातल पे स्थिति क्लियर नहीं है। आप धरातल पे स्थिति क्लियर करने के बाद ही किसी चीज को डिसाइड कर सकते हैं ना, लेकिन ऐसा नहीं है। और मैंने आपको फिर कहा 2019 और 2024 के अंदर माहौल बिल्कुल विपरीत है। उस समय इन्होंने केवल पुलवामा से एक इमोशनल कार्ड खेल के इन्होंने वोट हासिल किए, लेकिन आज आप देखिए क्या वो महाराष्ट्र में स्थिति है? ये जब शिवसेना के साथ लड़े थे नहीं है। क्या बिहार में आज वो स्थिति है? क्या Rajasthan में आज वो स्थिति है? क्या देश में आज वो स्थिति है? क्या ये मुद्दे इलेक्टोरल बॉन्ड जो एक बड़ा भ्रष्टाचार सामने आया है, क्या इसका कोई असर नहीं है? किसान आंदोलन, अग्निवीर, महंगाई, बेरोजगारी, मणिपुर, तमाम ऐसी चीजें, कोरोना, तमाम ऐसी चीजें हैं जिसका प्रभाव अब इस पे इस इलेक्शन में आएगा और जिनको जनता के सामने जवाब देना पड़ेगा।
श्याम जी, श्याम जी, सवालों की झड़ी नितिन जी ने लगा दी है। बिल्कुल नितिन जी, आपके सारे सवालों के जवाब लेते हैं श्याम जी से। सबसे पहले श्याम जी, 400 पार का जो नारा दिया जा रहा है, हालांकि नितिन जी ने इस बात का खंडन किया है, लेकिन सट्टा बाजार है, वहां पर कोई पोल नहीं होता है, वहां पर किसी प्रकार का कोई सर्वे नहीं होता है। क्या स्थिति परिस्थिति है वो एक अलग बात है, अलग मैटर है, लेकिन सट्टा बाजार के भाव जो चलते हैं उससे कयास लगा लिए जाते हैं। जिस प्रकार से विधानसभा चुनाव की बात करें तो सत्ता परिवर्तन के संकेत सट्टा बाजार ने दे दिए थे। इस बार चार पार का नारा आप दे रहे हैं, लेकिन सट्टा बाजार आपके फेवर में नहीं है, आपको 400 पार पे नहीं ले जा रहा है, क्या कहेंगे?
देखिए आशीष जी, अभी चुनाव में समय बाकी है, सट्टा बाजार भी समय समय पे अपने रुझान बदलता है, आपने देखा है कई बार सीटों की संख्या घटाता बढ़ाता है सट्टा बाजार, तो आप समय का वेट करिए, उसका भी
तो नीचे भी तो आ सकता है फिर
हो सकता है वो भी नीचे दिखाए, लेकिन हमें हमारी मेहनत पे विश्वास है। माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जो काम किए देश के विकास के लिए, महिलाओं के लिए, किसानों के लिए, आज मैं आपको बता दूं किसानों की आय दुगनी करने का वादा किया था 2022 तक,
2022 तक, लेकिन हुई नहीं अभी तक, एमएसपी भी नहीं दे पाए हो,
बिल्कुल मैं बता देता हूं, 2013 में बाजरा का भाव क्या था? बारह सौ पचास रुपये, आज पच्चीस सौ रुपये है एमएसपी बाजरा की।
तो पेट्रोल डीजल का भी तो हो गया।
और उसके अलावा मक्के का क्या भाव था? मक्के का भाव था ग्यारह सौ पचास रुपये, आज चौबीस सौ रुपये है मक्के का भाव। तो दुगना तो हुआ ही है ना आय।
नहीं तो वो तो खर्चा दोगुना हो गया, पेट्रोल डीजल आपने बढ़ा दिया उतना।
और देखिए नहीं, वो ठीक बात है, आज किसानों के खाते में अलग से उनके लिए सम्मान निधि भेजी जा रही है, महिलाओं के लिए मोदी जी ने काम किया, शौचालय बनवाए, घर बनवाए। आज आप देख लीजिए लाखों लोगों को घर मिला है, हर घर शौचालय के माध्यम से शौचालय मिले। और इंफ्रा की अगर बात करें तो मुझे लगता है डिबेट का समय ही कम पड़ेगा कि कितने किलोमीटर रोड पर डे बनी है और पहले कितनी बनती थी। और रेलवे की बात करें तो कितनी रेलें पहले चलती थी, कितने किलोमीटर का रेल लाइन था, वो सारी बात करेंगे तो बहुत लंबा समय चाहिए होगा।
जी।
तो मैं केवल और केवल ये कहूँगा कि हमने माननीय नरेंद्र मोदी जी के काम पे, उनके विकास पे और हमारी मेहनत पे भरोसा है। हम 400 पार निश्चित जाएंगे और राजस्थान से 25 की 25 सीटें निश्चित जीतेंगे।
लेकिन सीधा सीधा जो आरोप लग रहा है इलेक्टोरल बॉन्ड के नाम पे कि आपने इलेक्टोरल बॉन्ड से भ्रष्टाचार मचाया है पूरा, पुलवामा के शहीदों के नाम पर आपने वोट मांगे थे और अब भी इसी प्रकार का कोई हथकंडा अपना रहे हैं। आंतरिक कलह आपकी पार्टी में, पेट्रोल डीजल आपने सस्ता नहीं किया, गैस सिलेंडर आपने सस्ता नहीं दिया, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट पे कोई खास आप प्रोग्रेस नहीं दिख रही है विपक्ष को, क्या कहेंगे?
आशीष जी, पहले 2019 का जब चुनाव थे तो नोटबंदी और ये कतारों की बात करते थे, परिणाम क्या हुआ आपके सामने है। पुलवामा की बात करते थे, परिणाम क्या हुआ आपके सामने है। तो ये इनके पास काम, हताश congress के पास कुछ काम नहीं है। हमारे पास हमारा विजन है, हमारे पास हमारे विकास किए हुए काम है और हमारी मेहनत है, हम उस पर बात करते हैं। और उस जनता का विश्वास माननीय नरेंद्र मोदी जी पर है और नरेंद्र मोदी जी का विश्वास जनता पर है। दोनों का जो आपस में जो विश्वास है उसको लेकर के हम सभी निश्चिंत हैं। हमारी मेहनत पे हमें विश्वास है कि हम 400 पार लेकर के जाएंगे।
बिल्कुल। नितिन जी, अंतिम में एक क्लोजिंग स्पीच आपसे चाहूंगा। 400 पार का नारा इन्होंने दिया है, कहां तक रोक पाएंगे? क्या सत्ता से बेदखल कर देंगे या 400 का स्कोर ही कम कर पाएंगे?
देखिए, मैं आपको बताया तमाम मुद्दे आज जो इन्होंने 2014 में वादे किए थे और आज 2019 में भी जो बातें कही थी वो आज कहीं भी धरातल पे नहीं है। और मैंने बताया कि 2019 और 2024 का किस तरीके से अलग है। इन्होंने कहा किसानों की आय दुगनी हो गई, आज ये जाके इस नाम पे वोट मांगे, इनको ये नहीं पता कि किसानों की आय दुगनी नहीं, उनका जो खर्चा है वो दुगनी हो गया। और जो एमएसपी की बातें कहा करते थे कि ये कानून लीगल होना चाहिए, खुद नरेंद्र मोदी जिस कमेटी के अध्यक्ष थे वो उस समय कहा करते थे, आज उससे भाग रहे हैं। आज किसान डेली तीस किसान डेली आत्महत्या कर रहे हैं, इनको उस बात की कोई फिक्र नहीं है, कह रहे हैं हमने दुगनी कर दी। आज इन्होंने तमाम कृषि उपकरणों पे तमाम जीएसटी डाल के उसके ऊपर बोझ डाल दिया है, लेकिन इनको उसका उसका कोई भी उन्हें एहसास नहीं है। आज तमाम किसान सड़कों पे बैठे हुए हैं और पहले भी आठ सौ के साढ़े सात सौ किसानों के को अपनी जान गंवानी पड़ी है, लेकिन इनको उस बात का भी कोई पश्चाताप नहीं है। आइए इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर में कैग ने एक घोटाले का जिक्र किया कि अट्ठारह करोड़ रुपए एक किलोमीटर के बननी चाहिए थे, ढाई सौ करोड़ रुपए लग गए। कितने? ढाई सौ करोड़ रुपए। क्या हुआ उस रिपोर्ट का? क्या उसके ऊपर एक्शन हुए?
आशीष जी, ये मनगढ़ंत बात करना बंद करें।
कौन कौन उसके ऊपर गिरफ्तार है?
आपके सांसद लोकसभा में क्यों नहीं सवाल उठाते?
आशीष जी, अगर मैं गलत बोल रहा हूं, कैग की रिपोर्ट, कैग की रिपोर्ट मनगढ़ंत होती है, कैग की रिपोर्ट मनगढ़ंत होती है।
ये कहां से आप व्हाट्सएप व्हाट्सएप का व्हाट्सएप का ज्ञान मत बांटिए।
आप ये कैसी बात कर रहे हैं?
आपके आपके वहां पे लोकसभा में क्यों नहीं आवाज उठा पाते?
ये नोटबंदी को अपनी उपलब्धि बताते थे, आज कितना टाइम है ये नोटबंदी की के
आज 10
देखो
लिए डिस्कस करते हैं।
साल में
नोटबंदी, नोटबंदी
क्या नोटबंदी से देश में हासिल
10 साल में लोकसभा
नितिन जी,
किया?
में भ्रष्टाचार का एक
ये नोटबंदी से
नोटबंदी जीएसटी के बाद में
आरोप नहीं है।
देश ने क्या हासिल किया?
चुनाव, नोटबंदी जीएसटी का मुद्दा आपने खूब उठा लिया, चुनाव हो गए, उसके बाद दोबारा से BJP सत्ता में आ गई।
आज मैं कह रहा हूं चुनाव अगर आप केवल हारने और जीतने से मुद्दे गौण नहीं होते, हो सकता है आपने किसी तरीके से जीत दर्ज कर ली हो, लेकिन उससे मुद्दे जनता के मुद्दे गौण नहीं होते।
ये हताश congress है। मैं आपको आशीष जी बता रहा हूं, ये हताश congress है और हताशा में ये कुछ भी बोल सकते हैं और किसी भी प्रकार का आरोप लगा सकते हैं और इनको स्पष्ट दिख रहा है, इसीलिए राहुल गांधी जी इनके सीईसी के बैठक तक में नहीं जाते।
मैं कह रहा हूं कि नोटबंदी से आज पुलवामा में आपको क्या पता चल गया 300 किलो आरडीएक्स कैसे आ गया था, आप बताइए कैसे आज पता चल गया हो, ये बता दे मुझे। वहां पे एक छह महीने तक एक अधिकारी, पीएमओ का अधिकारी, केवल क्या नाम से पीएमओ का अधिकारी गलत तरीके से बन के छह महीने तक कश्मीर में घूमता है, वो इन, वो वो इनसे पकड़ा नहीं आता। संसद में आज सुरक्षा लीक हो जाती है, श्रीनगर में लीक हो गई, पुलवामा में 300 किलो आरडीएक्स कहां से आया आज तक पता चल गया हो।
आशीष जी, इन्होंने सेना पे भी सवाल उठाया था, ये वही पार्टी है जिन्होंने सेना पे सवाल उठाया, कभी ईवीएम में सवाल उठाते हैं, कभी कभी ईडी पे, कभी सीबीआई पे, कभी न्यायपालिका पे।
मैं कह रहा हूं 300 किलो आरडीएक्स आ गया हो तो बता दे, लेकिन इस बार जनता भ्रम में आने नहीं वाली है।
बिल्कुल
इनका केवल और केवल सवाल उठाने का काम है।
इन्होंने जो गरीब का किसान का बेटा सेना में जाता
ये हताशा केवल और केवल हताशा
बिल्कुल,
था, आज उसको अग्निवीर बना
है।
समय की समय की सीमा है।
दिया।
मैं आप दोनों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, आप दोनों स्टूडियो में पधारे। आज सत्ता के संग्राम को लेकर चर्चा की, लोकसभा चुनाव को लेकर महासंग्राम पर चर्चा की। कल किसी और मुद्दे को लेकर फिर से हाजिर होंगे। आज का एजेंडा में फिलहाल के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।